नमस्कार, welcome to the next video. My name is Kamlesh Singh Balla and welcome to money mastery. इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे कॉन्सेप्ट के बारे में बताना चाहता हूं जिस कॉन्सेप्ट को यदि आप अच्छी तरीके से समझ सको और उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर सको तो it can bring a paradigm shift in your life, and that concept is the concept of personal branding. So what is personal branding? इससे पहले मैं आपको एक शब्द से रूबरू कराना चाहता हूं और वो शब्द है brand. इस शब्द को मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा। आप एक रास्ते से होकर जा रहे हो, आप एक रास्ते से होकर जा रहे हो और आपको बहुत ही भूख लगी है। वहां पर 10-15 रेस्टोरेंट है, आप उसी रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाओगे जिस रेस्टोरेंट के बारे में आपने पहले से सुना है, जिस रेस्टोरेंट के बारे में आप पहले से जानते हो, उसी रेस्टोरेंट में आप खाना खाने के लिए जाओगे। और ये होता है the power of brand. आपके सामने चार पानी की बॉटल्स रखी हुई है, आपको प्यास लग रही है, चांसेस है कि आप उसी बोतल से पानी पियोगे जिस बोतल के बारे में आपने पहले से सुना हुआ है। हो सकता है आप बिस्लरी लो, हो सकता है आप किन ले लो, और वो ही होती है brand. इसी प्रकार आपकी भी एक brand होती है, हमारी सबकी एक brand होती है, हम सब एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी है और हम पहले से एक brand है। अब हम अपनी ब्रांडिंग किस तरीके से करते हैं, इसको कहते हैं personal branding. आप अपने आप को प्रमोट कैसे करते हो, अपने बिजनेस को नहीं, आप अपने आप को लोगों के सामने कैसे प्रेजेंट करते हो, ये होता है the concept of personal branding. जब लोग आपको देखते हैं, जब लोग आपकी इमेज देखते हैं, जब लोग आपके बारे में सुनते हैं, जब लोग आपको ऑब्जर्व करते हैं, तो उनके दिमाग में क्या थॉट आता है, क्या परसेप्शन उनके दिमाग में ब-, बनता है जब वो आपका नाम सुनते हैं, जब वो आपको देखते हैं। ये होता है कॉन्सेप्ट ऑफ personal branding. और सबसे बड़ी खुशखबरी है कि आप डिसाइड कर सकते हो कि आप अपने आप को लोगों के सामने प्रेजेंट कैसा करना चाहते हो। आप क्या चाहते हो कि जब लोग आपका नाम सुने, जब लोग आपका चेहरा देखें तो उनके दिमाग में सबसे पहला थॉट क्या आना चाहिए? क्या वो आपको एक प्रोफेशनल के रूप में देखे, क्या आपको वो एक एक्सपर्ट के रूप में देखे, क्या वो आपको एक मोटिवेशनल स्पीकर, एक कोच, एक मेंटर के रूप में देखे, क्या आपको वो एक बिजनेस टाइकून के रूप में आपको देखे? ये आप पर डिपेंड करता है। और यही होता है the concept of personal branding. और इस को समझने के लिए आप उन सब सारे सक्सेसफुल सेलिब्रिटीज को देख लीजिए जिन्होंने अपने लिए एक बड़ा नाम कमाया है और जिन्होंने बहुत सारी वेल्थ क्रिएट की है। और वो, वो है, आप शाहरुख खान को देख लीजिए, आप विराट कोहली को देख लीजिए, आप अमिताभ बच्चन को देख लीजिए। ये इन्होंने अपने आप को एक brand के रूप में लोगों के सामने प्रेजेंट किया है, इसीलिए वो अपने, वो, इसीलिए उनके सोशल मीडिया पे इतने करोड़ों फॉलोअर्स होते हैं। इसीलिए जो भी वो अपनी लाइफ में करते हैं लोग उनको फॉलो करना चाहते हैं। और यही होता है the power of personal branding. यदि आप अपने आप को एक personal brand के रूप में प्रेजेंट कर सको तो you are irreplaceable. लोग आपको फॉलो करेंगे, लोग, लोग आपके बारे में और जानना चाहेंगे। और सबसे बड़ी चीज़ होती है कि एक तो होती है कंपनी brand और एक होती है आपकी personal brand. कंपनी brand तो एक लिमिटेड होती है कि आपने एक कंपनी चालू की कि मैं एक कंपनी, जैसे आप एक कंपनी चलाते हो तो आप उस कंपनी के थ्रू अपनी ब्रांडिंग कर रहे हो, वो ज़्यादा कारगर नहीं होती। उसकी बजाय आप अपनी अगर अपनी एक personal brand बनाओ तो आप मल्टीपल बिजनेसेस आप अपनी एक अंडर एक brand के अंदर कर सकते हो, और यही होता है the power of personal branding. अब ये इंपॉर्टेंट क्यों होता है? Why this personal branding is important? ये इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि if you are selling ideas, यदि आप कोई आइडिया बेच रहे हो, यदि आप कोई प्रोडक्ट बेच रहे हो और यदि आप कोई सर्विस दे रहे हो, तो ये तीनों चीज़ें कॉपी की जा सकती है। आपकी आइडिया भी कॉपी किया जा सकता है, आपकी सर्विस भी कॉपी की जा सकती है, आपका प्रोडक्ट भी कॉपी किया जा सकता है। लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो कॉपी नहीं की जा सकती, वो है आपकी सेल्फ आइडेंटिटी, वो है आपका चेहरा और वो है आपका नाम। इसको कोई भी चेंज नहीं कर सकता। आप शाहरुख खान के पास से सब कुछ पैसा ले सकते हो, जितना भी पैसा उसने कमाया है सब कुछ ले सकते हो, लेकिन उससे आप एक चीज़ नहीं छीन सकते, वो है उसका नाम और उसका चेहरा और जो रेपुटेशन उसने बनाई है वो आप उससे नहीं छीन सकते हो, क्योंकि उसने अपने आप को ही एक प्रोडक्ट के रूप में लोगों के सामने प्रेजेंट किया है, अपने आप को एक brand के रूप में लोगों के सामने प्रेजेंट किया है। और यही होता है the power of personal branding. इसीलिए personal branding आपकी लाइफ में इतनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। सेकंड रीज़न जो जिसलिए personal branding इंपॉर्टेंट होती है वो होती है कि हो सकता है आप कोई बिजनेस कर रहे हो तो, और हो सकता है आप कोई जॉब कर रहे हो, तो ये आपको आपके कंपटीशन से सेपरेट कर देता है। If you are working on your personal branding, it will separate you from 99% of the people who are doing the same business. हो सकता है आप भी वो बिजनेस कर रहे हो जो 99% लोग कर रहे हो, लेकिन यदि आप अपने आप को सेपरेट करना चाहते हो, यदि आप अपने आप को इन सारे लोगों से अलग करना चाहते हो, एक एक्सपर्ट के रूप में दिखना चाहते हो, तो personal branding can play a huge role. क्योंकि मैं बताना चाहता हूं कि people don't do business with brands, people do business with people. लोग लोगों लोग ब्रांड्स के साथ बिजनेस नहीं करते हैं, लोग लोगों के साथ बिजनेस करते हैं। यदि आपने अपने आप को एक प्रोफेशनल के रूप में, एक एक्सपर्ट के रूप में यदि आपने अपने आप को प्रेजेंट किया है, पोजिशन किया है मार्केट में, तो लोग आपको ट्रस्ट करेंगे। और इससे ये भी होता है कि तीसरी चीज़ होती है कि एक अथॉरिटी बिल्ड होती है, एक ट्रस्ट बिल्ड होता है और एक रेप्यूटेशन बिल्ड होती है। यही सबसे बड़ी चीज़ होती है जो जिस लिए personal branding इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि एक personal branding से आप रेप्यूटेशन बड़ी कर सकते हो, आप मल्टीपल बिजनेसेस कर सकते हो, आपको कोई कॉपी नहीं कर सकता और आप अपने आप को एक brand के रूप में प्रेजेंट कर रहे हो ये, और ये इरिप्लेसेबल होता है। सबसे बड़े एडवांटेज यही होता है, इसलिए आपको अपनी personal branding पे फोकस करना पड़ेगा। यदि आप अपनी लाइफ में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चाहते हो, यदि आप चाहते हो कि मेरे लाइफ में कुछ अपॉर्चुनिटीज़ मिले। और ये इम्पोर्टेंस ये भी होता है personal branding का कि जितना आपने personal branding कर रखी है उतनी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आएगी, क्योंकि ज़्यादा लोग यदि आपको जानेंगे, ज़्यादा लोग यदि आपके चेहरे को जानेंगे, बिजनेस का कोई चेहरा नहीं होता, मैं आपको बताना चाहता हूँ, लेकिन आपका एक चेहरा है, आपकी एक आइडेंटिटी है। यदि आपको ज़्यादा लोग जानेंगे तो ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आएंगी, ज़्यादा ही अपॉर्चुनिटीज़ यदि आपके पास आएंगी तो ज़्यादा रिजल्ट आपको अपनी लाइफ में मिलेंगे। You know, ज़्यादातर लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती क्योंकि लोग उनको जानते नहीं हैं। सबसे पहले तो आपको लोगों के, लोगों को अपना चेहरा बार-बार दिखाना पड़ेगा, इसीलिए personal branding इंपॉर्टेंट होती है। अपने आप को, आप brand हो लेकिन आप क्या चाहते हो कि लोग आपको किस तरीके से देखें। तो यही था concept of personal branding. I hope you have learned something from this video. Next video में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से personal branding अपने लिए कर सकते हो यदि आप अपनी लाइफ में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चाहते हो। Thank you very much. I hope you have learned something from this video. I will see you in the next video.